स्वागत है दोस्तों हिंदू विधि के लेक्चर नंबर 7 में, और आज का टॉपिक है डाइवोर्स, विवाह विच्छेद, सेक्शन 13 हिंदू विवाह अधिनियम 1955। दोस्तों आज का टॉपिक थोड़ा लंबा होने जा रहा है, किंतु यह परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक विवाह विच्छेद सेक्शन 13। विवाह विच्छेद को दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है। पहला है वो अधिकार जो दोनों यानी कि पति और पत्नी को प्राप्त है समान रूप से, और दूसरे पॉइंट में देखते हैं उसमें केवल और केवल पत्नी को जो अधिकार प्राप्त है जिसके आधार पर वह विवाह विच्छेद की डिक्री ले सकती है, वो दिया है सेक्शन 13 की सब सेक्शन 2 में। तो अब देखते हैं जो दोनों को अधिकार प्राप्त है सेक्शन 13 की सब सेक्शन 1 में जो पहला जो पॉइंट है सिक्वल के आधार पे एडल्ट्री यानी कि जारता, दूसरा है क्रूरता, तीसरा है अभित्याग, चौथा है धर्म परिवर्तन, पांचवा है मानसिक विकार जिसको हम विकृत चित्त भी कहते हैं, छठवां है लेप्रेसी यानी कि कोढ़ हो जाना, सातवां है यौन रोग वेनेरियल डिसीज, आठवां है संसार परित्याग। इसमें हमने एक वर्ड यूज़ किया है संत, तो संत इसमें स से आशा है संसार और त से आशा है त्याग करना। तो ऐसा व्यक्ति जिसने संसार को परित्याग कर दिया हो, त्याग कर दिया हो, उसे संत कहते हैं, अर्थात वह संन्यासी हो गया हो। नौवां पॉइंट है प्रकल्पित मृत्यु अर्थात सिविल डेथ हो जाना, ऐसी आकलन किया जाता है। फिर दसवां है सहवास न होने पर। अब देखते हैं पत्नी को जो प्राप्त अधिकार है इसके समरी में। नंबर 1, पति ने दूसरा विवाह कर लिया हो। दूसरा पॉइंट है इसमें पति द्वारा रेप या अप्राकृतिक मैथुन सेक्सुअल इंटरकोर्स करना। तीसरा है मेंटेनेंस की कोई डिक्री पत्नी के पक्ष में पारित हो गई हो। और चौथा है यौवनता का विकल्प। चलिए जल्दी से इसकी व्याख्या कर लेते हैं सेक्शन 13 की। तो जो पहला पॉइंट है जिसमें दोनों पति और पत्नी को जो अधिकार प्राप्त है उनकी हम चर्चा करेंगे सेक्शन 13 के अंतर्गत। चलिए पहला पॉइंट है जारता। यह आधार दोनों के लिए समान रूप से होता है। जब पति और पत्नी ने बिना सहमति के अन्य किसी व्यक्ति से सेक्सुअल इंटरकोर्स किया हो, तब दूसरा पक्षकार इस इंटरकोर्स के कारण जारता के आधार पर विवाह विच्छेद का वाद न्यायालय में चला सकता है।
किंतु ऐसा कोई कृत्य जो पत्नी की सहमति से नहीं हुआ है, मान लीजिए यदि पत्नी का रेप हो गया हो या पत्नी मत्ता की हालत में थी या अज्ञानतावश उसके साथ में सेक्सुअल इंटरकोर्स हो गया है, तो यह पत्नी की सहमति नहीं मानी जाएगी। इस संबंध में राजेश सिंह बनाम श्रीमती रेखा सिंह और अन्य का मामला बहुत महत्वपूर्ण है। इस मामले में पति ने जारता के आधार पर पत्नी के विरुद्ध विवाह विच्छेद का केस लगाया, जिसमें पति का तर्क था कि प्रत्यर्थी नंबर दो से पत्नी का अवैध संबंध है और दिनांक ग्यारह चार एक्स एक्स से दिनांक तेरह चार एक्स एक्स तक वह गायब रही। दिनांक तेरह चार एक्स एक्स को रेलवे लाइन के पास अचेतन अवस्था में पाई गई, जबकि पत्नी का तर्क था कि उसका प्रत्यर्थी नंबर दो से कोई अवैध संबंध नहीं है। वह तो अपने पिता के घर से गर्भपात कराने प्रत्यर्थी नंबर दो के साथ अपीलार्थी की बहन के घर ही निकली थी, जहां अपीलार्थी के पिता और बहनोई बहनोई उपस्थित थे। उस दौरान चाय में कुछ नशीला पदार्थ मिला दिया गया, जिससे वह अचेत हो गई और महसूस किया कि उसके साथ में सामूहिक बलात्कार किया जा रहा है और जब उसे होश आया तो वह एक रेलवे लाइन के पास अचेतन अवस्था में पाई गई। न्यायालय ने दोनों पति और पत्नी के तर्कों का अध्ययन किया और इस प्रकार उन्होंने एक निर्णय निकाला जो इस प्रकार था। नंबर वन, पत्नी का प्रत्यर्थी नंबर दो के साथ कोई संबंध नहीं है, केवल वह उसे उसके पति के घर तक छोड़ने के लिए गया हुआ था। दूसरा, बलात्कार जारता के अंतर्गत नहीं आता है क्योंकि पत्नी की इसमें सहमति नहीं होती है और जारता के लिए सहमति आवश्यक होती है। इसी प्रकार यदि पत्नी ने किसी बच्चे को जन्म दिया और वह सहवास के समय पति के संपर्क में नहीं थी तो इस आधार को जारता माना जाएगा और जारता को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती है। इस संबंध में प्रेस्टन जोन्स का मामला उल्लेखनीय है। प्रेस्टन जोन्स एक अंग्रेज अधिकारी थे जो 17 अगस्त 1945 से 9 फरवरी 1946 तक विदेश में पदस्थ थे। 13 अगस्त 1946 को पत्नी ने एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। निर्णित हुआ कि पत्नी जारता की दोषी है, अतः पति के विरुद्ध दाखिल विवाह विच्छेद की अर्जी न्यायालय ने पारित कर दी।
जारता का सबूत, यह सिद्ध करने का भार उस पक्षकार पर होता है जिसने विवाह विच्छेद के लिए आवेदन किया हो। इसके अलावा जारता सिद्ध करना मुश्किल होता है, अतः निम्न आधार पर भी जारता सिद्ध की जा सकती है। उनमें तीन पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जिसमें नंबर वन है परिस्थितिजन्य साक्ष्य के आधार पर। इस संबंध में एस प्रधान बनाम लक्ष्मी नारायण प्रधान, ये मामला उड़ीसा उच्च न्यायालय का है, का मामला बहुत महत्वपूर्ण है। इस मामले में पत्नी किसी अन्य व्यक्ति के साथ एकांत में मोटरसाइकिल पर देखी गई। आधी रात के आसपास सड़क पर दोनों पाए गए। अपने पिता के घर में वह अनुपस्थित थी। पति ने इस आधार पर जारता के लिए वाद चलाया। निर्णय हुआ कि जारता के आचरण के लिए यह परिस्थितिजन्य साक्ष्य पर्याप्त साक्ष्य था, इसीलिए पति को विवाह विच्छेद की डिक्री प्रदान करना उचित होगा। अगला पॉइंट है पत्नी द्वारा बच्चे को जन्म दिया जाना। इस संबंध में वीरा रेड्डी बनाम Kistamma A I R nineteen sixty nine और ये मामला मद्रास का है, बहुत महत्वपूर्ण है। पति ने अपनी बुआ की लड़की से विवाह किया, दोनों में अनबन होने लगी, जिसके कारण पत्नी 17 नवंबर सन उन्नीस सौ सत्तावन को अपने मायके चले गई और फिर कभी लौटकर पति के समक्ष नहीं आई। एक वर्ष के पश्चात अर्थात 23 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को उसने एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। निर्णित हुआ कि पत्नी जारता की दोषी है। अगला पॉइंट है पति पत्नी रतिजन्य रोग से पीड़ित हो। रतिजन्य रोग वह रोग होते हैं जो सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के कारण होते हैं और जो भी एक आधार होता है कि जिस दौरान पति उसके संपर्क में नहीं होता है फिर भी उसे इस प्रकार का यौन रोग हो जाए तो यह जारता का पर्याप्त सबूत माना जाता है। दूसरा पॉइंट है क्रूरता। विवाह के पक्षकारों में से किसी एक पक्षकार ने दूसरे पक्षकार के साथ क्रूरता का व्यवहार किया है तो यह भी विवाह विच्छेद का दूसरे नंबर का आधार बन जाता है। किंतु न्यायालय ने कहा मात्र एक क्रूरता नहीं बल्कि क्रूरता की एक श्रृंखला होनी चाहिए, जैसा कि श्रीमती बिमलेश शर्मा बनाम प्रकाश शर्मा के मामले में न्यायालय ने अभिनिर्धारित किया था। परंतु क्रूरता उन।
मामलों में पर्याप्त मानी जाएगी जहाँ शारीरिक चोट पहुंचाई गई हो। और क्रूरता से आशय शारीरिक व मानसिक दोनों प्रकार की चोट से होता है। यह बात श्रीमती माधवी डुडानी बनाम रमेश डुडानी के मामले में कोर्ट ने कहा था। क्रूरता को घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 में और भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अंठानवे ए में जैसा बताया गया है, वैसा मानना ही उचित होता है। क्रूरता के आधार। क्रूरता के निम्नलिखित आधार बताए गए हैं, जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि क्रूअल्टी कब कब की गई है और उसका कितना इम्पैक्ट पड़ता है। तो पहला पॉइंट है दुष्चरित्र का मिथ्या लांछन लगाना। दुष्चरित्र के मिथ्या लांछन के बारे में कलकत्ता उच्च न्यायालय ने सांतना बनर्जी बनाम सच्चिदानंद बनर्जी ए I R उन्नीस सौ नब्बे का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। इस मामले में पत्नी ने पति के ऊपर यह आरोप लगाया कि उसका अनैतिक संबंध कार्यालय में सेवारत महिलाओं से है। इसके अतिरिक्त वह पशुगमन भी करता है, किंतु पति के विरुद्ध लगाए गए सारे आरोप मिथ्या व निराधार थे। अतः न्यायालय ने निर्णय दिया कि पत्नी, पति की तरफ से, पत्नी की तरफ से पति को यह मानसिक क्रूरता दी गई है, अतः वह विवाह विच्छेद की डिक्री पारित के लिए आवेदन कर सकता है। दूसरा पॉइंट है आत्महत्या के लिए उकसाना। यदि किसी व्यक्ति को आत्महत्या के लिए उकसाया जाता है, जैसा कि आईपीसी की धारा चार सौ अंठानवे ए का स्पष्टीकरण नंबर ए में दिया है कि यदि पत्नी को आत्महत्या के लिए उकसाया जाता है तो यह भी एक क्रुएल्टी होती है। इसमें अगला जो पॉइंट है अपमानजनक आचरण। अपमानजनक आचरण से ऐसा आचरण अभिप्रेत है जिसमें किसी एक पक्षकार को घोर गाली गलौज करना या उसके साथ में ऐसा अमानवीय व्यवहार करना कि जो एक मनुष्य के साथ में नहीं किया जाता है। इस संबंध में शांति देवी बनाम राघव प्रकाश का मामला उल्लेखनीय है। इस मामले में पति लेक्चरर था, पत्नी ने उसकी थीसिस में आग लगा दी और उसके घर वालों को गंदी गंदी गालियाँ देती थी। निर्णय हुआ कि यह पत्नी की तरफ से पति को क्रुएल्टी की जा रही थी, अतः पति विवाह विच्छेद की डिक्री लेने के लिए उत्तरदायी है।
अगला मामला है अतिशय मद्यपान करना। सत्येंद्र पाल बनाम स्वर्णलता का मामला महत्वपूर्ण है। इस मामले में पति अत्यधिक मद्यपान करता था, अतः न्यायालय ने इसे भी तलाक का आधार माना। अगला बिंदु है नपुंसकता। यदि विवाह का कोई पक्षकार सामान्य मैथुन करने में भी असफल रहता है तो इसे भी दूसरे पक्षकार के लिए क्रूरता मानी जाती है, जैसा कि श्रीमती रीता बनाम बालकृष्ण के मामले में हुआ था। पति पत्नी से चौदह वर्ष बड़ा था और उसके साथ में सामान्य इंटरकोर्स नहीं कर सकता था। न्यायालय ने इस इस स्थिति को नपुंसकता कहा और श्रीमती रीता के पक्ष में विवाह विच्छेद की डिक्री पारित कर दी। अगला आधार है अप्राकृतिक मैथुन या पशुगमन। यदि कोई व्यक्ति भारतीय दंड संहिता की धारा 377 के अकॉर्डिंग कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है जो अप्राकृतिक है तो यह भी क्रूरता माना जाता है और विवाह विच्छेद के लिए क्रूरता के आधारों में से एक होता है। मैथुन से इनकार करना। शंकर प्रसाद पाल बनाम माधवी पाल। न्यायालय ने कहा दाम्पत्य जीवन के लिए पति पत्नी के मध्य सेक्सुअल इंटरकोर्स होना बहुत ज़रूरी होता है। यदि कोई पक्षकार सेक्सुअल इंटरकोर्स करने से मना कर देता है तो वह दूसरे पक्षकार के लिए क्रूरता होती है। दहेज की मांग करना। शोभा रानी बनाम मधुकर रेड्डी का एक मामला बहुत महत्वपूर्ण है। इस मामले में अत्यधिक दहेज की मांग करना भी क्रूएल्टी के अंतर्गत आता है और न्यायालय ने इस आधार पर विवाह विच्छेद की डिक्री प्रदान की है। विवाह विच्छेद के लिए तीसरी शर्त है अभित्याग। यदि कोई पक्षकार लगातार बिना किसी युक्तियुक्त आधार के दूसरे पक्षकार से दो वर्ष से त्याग दिया हो या विवाह विच्छेद का पर्याप्त आधार माना जाएगा। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने लक्ष्मण मीणा, लक्ष्मण बनाम मीणा ए I R उन्नीस सौ चौरासी सुप्रीम कोर्ट पेज नंबर चालीस के मामले में कहा है कि यदि किसी व्यक्ति ने किसी दूसरे पक्षकार को लगभग दो वर्षों के भीतर परित्याग करके रखा हुआ है तो यह विवाह विच्छेद का आधार होता है। चौथा है धर्म परिवर्तन। यदि कोई व्यक्ति दो पक्षकार पत्नी या पति दोनों में से कोई भी व्यक्ति अपने मूल धर्म को छोड़कर किसी नए धर्म में कन्वर्टेड हो गया है तो यह भी एक विवाह विच्छेद का आधार बन जाता है। किंतु इसमें आवश्यक शर्त यह रखी गई है कि यदि कोई व्यक्ति हिंदू विवाह अधिनियम की धारा दो के अंतर्गत यदि वह जैन है, बौद्ध है, सिख है, वीर शैव लिंगायत है या इनमें से कहीं भी पंथ में चला जाता है तो वह हिंदू ही माना जाता है। किंतु इसके उलट वह व्यक्ति यदि कोई धर्म का परिवर्तन करके पारसी बन जाता है, मुस्लिम बन जाता है या क्रिश्चियन बन जाता है तो वह व्यक्ति हिंदू नहीं माना जाता है। जैसा कि चंद्रशेखर बनाम कुलदान A I R nineteen sixty three के मामले में न्यायालय ने कहा था। पांचवा आधार है आधार है मानसिक विकार या विकृत चित्त होना। विवाह के पक्षकार विवाह के समय स्वस्थ चित्त के होने चाहिए, यह धारा पाँच की शर्त है। किंतु यदि विवाह के समय या विवाह के पश्चात कोई ऐसे मानसिक रोग से ग्रसित हो जाए जिसमें वह रोग बहुत असाध्य हो जाता है तो ऐसी स्थिति में यह एक तलाक का आधार बन जाता है, जैसा कि शांति देवी बनाम रामनाथ का मामला महत्वपूर्ण है। अगला पॉइंट है लेप्रेसी या कोढ़ हो जाना। स्वराज्य लक्ष्मी बनाम पद्मनाभ, इस मामले में न्यायालय ने कहा यदि दोनों पक्षकारों में से किसी को भी कोढ़ हो गया है और वह कोढ़ इस स्थिति में है कि उसे ठीक नहीं किया जा सकता है तो यह विवाह विच्छेद का आधार होगा। सातवां, रतिजन्य या यौन रोग, वेरेनल डिसीजेस। जब विवाह के किसी एक पक्षकार को ऐसा संक्रामक रोग हो जाए जो दूसरे पक्षकार को भी रोगी या संक्रामित कर सकता है तो वह भी विवाह विच्छेद का आवेदन कर सकता है। आठवां पॉइंट है संसार परित्याग अर्थात संत हो जाना। यदि कोई व्यक्ति किसी हिंदू रीति रिवाज या अन्य किसी पंथ के अनुसार संत बन गया हो अर्थात संसार का उसने परित्याग कर दिया हो तो यह भी विवाह विच्छेद का आधार होता है। नौवां पॉइंट है प्रकल्पित मृत्यु, सिविल डेथ। प्रकल्पित मृत्यु से आशय ऐसी मृत्यु से है जिसमें किसी व्यक्ति को लगातार सात वर्षों से न तो देखा, जीवित देखा गया है और न ही उसके बारे में सुना गया है, तो उसे प्रकल्पित मृत्यु अर्थात सिविल डेथ कहा जाता है। दसवां आधार है सहवास न होने पे। यदि किसी पक्षकार को पहले ही जुडिशियल सेपरेशन यानी कि न्यायिक पृथक्करण की डिग्री मिल चुकी है और एक वर्ष के भीतर दोनों में दाम्पत्य जीवन की पुनर्स्थापना या सहवास नहीं होता है तो यह भी तलाक का आधार हो जाता है, जैसा कि श्रीमती गजना देवी बनाम पुरुषोत्तम गिरी का मामला महत्वपूर्ण है।
अब चर्चा करते हैं वह अधिकार जो केवल पत्नी को प्राप्त होते हैं, धारा तेरह उपधारा दो हिंदू विवाह अधिनियम 1955। तो पहली शर्त है पति द्वारा दूसरा विवाह कर लिया जाए। यहाँ पत्नी को यह साबित करना पड़ता है कि इस अधिनियम के पहले पति का विवाह हो चुका था और दूसरी शर्त है इसमें कि विवाह के समय उसकी एक और जीवित पत्नी है। दूसरी शर्त, पति द्वारा रेप या अप्राकृतिक मैथुन। भारतीय दंड संहिता की धारा 375 और 377 अप्राकृतिक मैथुन। यदि किसी पति द्वारा अपनी पत्नी का रेप हो जाए, रेप किया जाए या उसके साथ में अप्राकृतिक मैथुन या पशुगमन की स्थिति आती है तो भी पत्नी यह आरोप लगा करके विवाह विच्छेद की डिग्री ले सकती है। तीसरी शर्त है इसमें मेंटेनेंस की डिग्री होने पे। यदि महिला के पक्ष में या पत्नी के पक्ष में पहले से ही कोई मेंटेनेंस की डिग्री यानी कि सेक्शन 18 हिंदू विवाह अधिनियम या सीआरपीसी की धारा 125 के आधार पे कोई डिग्री पारित कर दी गई हो मेंटेनेंस की, तो उस आधार पर भी वह तलाक ले सकती है। चौथा है यौवनता का विकल्प। यदि कोई पत्नी जिसकी आयु 15 वर्ष से कम होती है तो यदि उसके होती है तो वह ऐसे विवाह को शून्य या आकृत भी करवा सकती है। यदि विवाह शून्य या आकृत कर दिया जाता है तो पत्नी के पास में यौवनता का विकल्प होता है कि वह उस शादी को माने अथवा उसको डिक्लाइन भी कर सकती है। इस प्रकार सेक्शन तेरह एक में दोनों को अधिकार प्राप्त है और सेक्शन थर्टीन टू में केवल पत्नी को अधिकार प्राप्त है जब वह अपने पति से तलाक ले सकती है। इसके अतिरिक्त पति पत्नी दोनों म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से भी तलाक ले सकते हैं। उसका प्रावधान धारा थर्टीन बी में किया गया है। थर्टीन बी के दो पॉइंट होते हैं, नंबर वन पॉइंट और नंबर टू पॉइंट। तो नंबर वन पॉइंट में जब पति पत्नी एक साल से अलग रह रहे होते हैं तो और उनके मध्य में यदि सहवास नहीं होता है तो यह तलाक का आधार होता है जो आपसी सहमति से लिया जा सकता है। किंतु इसके अतिरिक्त सेक्शन थर्टीन बी की उपधारा दो बनाई गई है, जिसमें न्यायालय को यह कन्विंस करना होता है कि याचिका प्रस्तुत किए जाने के छः महीने के अंतराल में या कोई प्रस्ताव किया गया है तो उस प्रस्ताव के 18 माह बीत जाने के के पहले याचिका दोनों पक्षकार वापस न ले लिए हों। यदि दोनों पक्षकारों ने इन दोनों आधार पर याचिका वापस ले ली है तो न्यायालय दोनों के मध्य विवाह विच्छेद की डिक्री पारित नहीं करता है। तो शर्त यह है कि दोनों ने याचिका प्रस्तुत करने में या विवाह होने के पश्चात कम से कम 18 महीने के ड्यूरेशन में अपनी याचिका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से वापस नहीं ली हो।
दोस्तों, इस प्रकार विवाह विच्छेद करने के लिए पति पत्नी और पत्नी को विशेष प्रकार के अधिकार सेक्शन थर्टीन ए और थर्टीन टू में दिए गए हैं। यह इस लिटरेचर के लिए बिब्लियोग्राफी तैयार की गई थी, जो जो केस के रेफरेंसेस हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आ, कोई क्यूरीज हैं तो कमेंट बॉक्स में आप लिखें तो उसको ठीक अगले लेक्चर में ठीक किया जाएगा और उस त्रुटि को सुधारा जाएगा। धन्यवाद।